हेलो गुड बार्णिग वेलकम टो अभी से कोचिंग सर्विसे यूट्यूब चनल और देखिए कि जो एक्ष्ट्रोएंट बिल्कुल जीरो लेवल है जिसको कॉंप्टिटिव एक्जाम की सुरुवात करनी है उसको बैंकिंग एक साथ त्यारी करनी है तो वो लोग को कौन से किताब पढ़ना चाहिए स्टार्टिंग में उसका नाम है लुसेंट जी के अब देखें इस किताब को याद करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल होता है इसमें बहुत सारे सब्जक्ट है सभी के सभी जिसे बेसिक जी के हिस्ट्री जोरोफी एकोनोमिक्स पॉलिटिकल साइ फिजिक्स कमेस्ट्री बाइलों जी कम्पूइटर उसका गेम जी के इतने सारे सब्जक्ट को यह कवर करता सारे 400 पेज का यह किताब है लफद 200-200 में आपके एरिया में मिल जागी या फिर ऑनलेन फिलिप कार्ड या फिर एमेजन पर यह किताब है तो इसको याद कैसे करन है बहुत ही ज्यादा मुश्किल है तो आप लोगों के लिए इस प्रॉलम का सॉलूसन हम आपको लेकर आए हैं और इसके बारे में आप लोग को डेली टॉपिक टेस्ट और आपको जीडी मिलेगी हमारे इसी यूटूब चैनल पे इसको आप लोग सब्सक्राइब कर लेज वो विशेय का नाम है बेसिक जीके यानिकी विविद ठीक है बेसिक जीके यानिकी विविद जो बच्चा शुरू से तयारी जैसे की नगोदे की तयारी करता है या फिर किसी भी चीज की आप तयारी के जिए तो बेसिक जीके सबसे पहले पढ़ना है बेसिक जीके इसमें जो है विभीध के नाम से खेम से इसी को दिया हो गया है अब देखिए आपको इसको कम्प्लीट कैसे करना है और आप लोगउन के क्रवाई और देली आप लोग का टॉपिक टेस्ट ले ले लिए फिर आप ऑनलेन आगरके तरीका से आप कभी भूली ने सकते हैं अगर आप उस तरीके को अपना का याद करते हैं तो तो आए जानते हैं उसी के बारे में तो देखिए आपको मानने जिए कोई भी चीज याद करना है याद कैसे करना है जैसे हमें एक लिस्ट याद करना है विविध का टॉपिक वन है भारत में पर्थम पूजर पर्थम महिला है भारत में पर्थम महिला देखें क्या होता कि कोई भी लिस्ट वाले याद करना है तो कैसे याद करने एक तरीका होने चाहिए आपको बता रहे हैं जैसे कि कोई भी इस तरह से टेबल दिया रहता है बना बना करके और टेबल में क्या होता है कि 12345678910 इस तरह से कुश्चन आते हैं उसके बाद है और कुश्चन है उसको इधर एंसर है ठीक है कुश्चन में 10 रहा है ईसमें है और सब का हैंशर है य मारत की पर्थम महिला राष्ठ पति बताइए उस तरह का कि तना कोश्चन है 70 70 और यह 70 को याद करना है और यह सब कोशन अक्सर एक्जाम में एक नेक repeat होते रहती सब एक्जाम में इसलिए एक कोशन तो fix है कि आएगा ही यानि कि 70 कोशन याद कर लिए और यह एक तरह सोची ABCD है competitive exam का यह क्या है ABCD याद होना चाहिए अब देखिए इसको याद करना बहुत मुश्किल होता है बहुत मुश्किल होता है कितना भी याद कर लेता है फिर भी हो तो उसी तरह से कुछ नया कोशन याद मनलब इसमें एड़ हुआ है तो वह इधर लेटेस में नहीं पढ़ें तो वह हमें याद नहीं हो सकता है लेकिन जो हम उस जमाने में जो था उसको हम पढ़े थे तो हमें तरगा सब याद है तो आपको भी इसको कैसे याद करना देखि दस को और वो जब आपको याद हो जाए तो क्या कीजे एक और पेपर लिजे और एंसर को एक बाद धग देजे और उसके बाद भारत की पर्थमाईला राष्ट फिर आप खुद से देखिए और एंसर को बोलिए जो आपसे गलत हो जाए या फिर जिसका जवाब नहीं दे पा यह दस तक बोलिए इसी तरह से आर्म долा करेंगे फिर एक सेलिके शुरू करके बीस तरिका से फिर एक्से चालिस एकसे 50 एकसे साथ सबसे सबस्थ करेंगें वी इसी तरह से क्षिति आफ करें थे शुरू तरीका बन जाएगा कैसा मंदद सिक्वेंस मन जाएक कि आप एक कुशन को सवार पढ़ चुके हो और किसी चीज़ को आप सवार पढ़ लिए तो याद तो होना ही हो भारत में पर्थम महिला हैं और भारत पर्थम पुरुस इसी तरीका से इसको याद कर लिजे अगर आपको पास इससे बेश्ट कोई तरीका है तो उसको अपना है एक भी कोशन इसमें छूटना ने चाहिए गलत ने होना चाहिए बस कोशन बोले उसका एंसर आपके मुह पे होना चाहिए तो इस तरह से भारत में पर्थम महिला टॉपिक और टॉपिक टू गया भारत में पर्थम पुरूष और कल फिर हम एक वीडियो अप्लोड करेंगे इसका आपको जीडी करवा देंगे और इसका एक टॉपिक टेस्ट लेंगे टॉपिक टेस्ट लेंगे 20 कोश्चन का देखिए टॉपिक टेस्ट में क्या होगा हम अलग से इसमें से कोश्चन बनाएंगे हम इसको कोश्चन लिख लेंगे उसके बाद फिर आपके सामने आगर के कोश्चन को परहेंगे आप कोश्चन को सुनिएगा उसका एंसर अपने सही हुआ ठीक है 16 17 18 15 और इसको उस जितना आपको सही हुआ वह आप कमेंट में लिख दीजेगा यही परकेडिया आज से डेली चलेगी हमारे इसी चैनल पर तो यह तरीका आपको काफी यादा हेल्प करेगा हमने इसी तरीके से ना जाने कितने साही लोगों को नौकरी लेकिन हमारे चैनल पर बहुत सारे जूनियर लेवल के स्टोइंट आये हुए हैं जो क्लास 10 पास किये हैं या फिर 11 पास किये हैं जिसके पास आई टी डिप्लोमा बगरा यह सब कुछ नहीं है उन लोग के लिए यह बैच है जिसमें कि सभी लोग सभी जितने भी कॉम्प् सब्सक्राइब करेगा तो देखे इसको आपने इंस्टाग्राम का वीडियो या फिर यूटूब सौट्स बहुत सारा देखे स्क्रॉल करकर कि आपने नजाने कितने घंटे आपने बर्वाद कर दिया लेकिन आप इसको अपना यह परहाई में भी एक नसा होती है और वो नसा आप करना चाहिए यह नसा अच्छी ह होती है तो चले आगा व्यूटियो कि हम यहीं खतम करते हैं और आप लोग के लिए टॉपिक ट्रेश्ट है कल एक टाइम हम कल से फिक्स करें उसी टाम में वीडियो आएगी आप उस टाम मैं आगर के वीडियो डियेगा फिर आप अपने आपको देखे कि हमारा कितना नामर और भारत में पर्थम पूरूश ये दो डिये हैं सतर कोशन और पचास तिरपन यानिकी आपको कहतना कोशन याद करना है उसमें हम आपसे पूछेंगे टॉपीक टेस्ट में 20 कोशन और देखते हैं कि कि लोगों को यह बात पसंद है इसको वीडियो को लाइक करो अपने दोस्तों को भी शेयर करो या फिर जो भी स्टुडेंट है क्लास 10 पास किया है फिर 11 में है वो competitive exam की शुरुवात करना चाहता है तो आप हमारे इस वीडियो को अपने दोस्तों बीच और आज से ही परहाई शुरू कर दिया ठीक है तो इस तरीकस क्या होगा अपने डेली एक डूगंदर टाइम देगे और आपको डेली डेली तैयारी भी होती जाएगी थैंकू समझ कल से मजा आने वाला बहुत ज्यादा थैंकू समझ